Hello everyone, myself Lakhmichand from Mathematics Solution. आज मैं आपसे डिस्कस करूंगा Vedic maths. अब देखो, आपके जो competitive exams हैं उनमें आपको जो कैलकुलेशन अपनी फास्ट करनी है तो हमें जो शॉर्टकट हैं उनको यूज़ करना पड़ता है। अब जैसे कि मैंने किसी भी नंबर का स्क्वायर करना है तो टू डिजिट नंबर का स्क्वायर हो या थ्री डिजिट नंबर का स्क्वायर हो या आपका फोर डिजिट के नंबर का स्क्वायर हो, तो उसको हम शॉर्ट वे में किस तरह से सॉल्व करेंगे, तो ये मैं आपको जो Vedic maths है उसकी ट्रिक बता रहा हूँ। तो इसमें आपको क्या है, सबसे पहले स्क्वायर करने से पहले आपको जो डुप्लेक्स, ठीक है, उसका मतलब समझना है। तो मैं डुप्लेक्स को डी से इंडिकेट कर रहा हूँ। तो duplex of any one digit, मतलब किसी भी आपने ए का डुप्लेक्स निकालना है तो आपका ये जो है वो ए स्क्वायर के इक्वल होता है। यदि आपने डुप्लेक्स टू नंबर्स का निकालना है, ए बी टू डिजिट का निकालना है, तो इसका जो डुप्लेक्स होता है वो टू ए बी के इक्वल होता है। दोनों नंबर को मल्टीप्लाई करके टू से मल्टीप्लाई कर दो। यदि मैंने आपका डुप्लेक्स थ्री नंबर्स का निकालना है, ए बी और सी, तो फर्स्ट और लास्ट को मल्टीप्लाई करोगे आप टू ए सी और प्लस बी स्क्वायर के इक्वल आएगा ये। और यदि आपने डुप्लेक्स फोर नंबर का निकालना है, ए बी सी और डी, तो आपका फर्स्ट और लास्ट टू ए डी और प्लस टू बी सी इसके इक्वल आता है। सिमिलर हम फाइव का निकालेंगे तो आपका अभी मैं आज आपको फोर डिजिट तक का स्क्वायर करना बताऊंगा। तो डुप्लेक्स का मतलब ये है। अब मैंने जैसे कि मैंने डुप्लेक्स ऑफ टू लिखना है तो इसका मतलब टू का स्क्वायर आपका फोर हो जाएगा। सपोज करो मैंने डुप्लेक्स ऑफ वन फोर लिखना है तो दोनों को आप मल्टीप्लाई करो और टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये आपका एट आ जाएगा। सपोज करो मैंने डुप्लेक्स ऑफ वन थ्री और फोर निकालना है तो आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे वन और फोर को और उसका डबल करेंगे तो ये आपका एट हो जाएगा और इसका स्क्वायर नाइन, तो एट और नाइन जो है वो आपका सेवनटीन हो जाएगा। और यदि आपने डुप्लेक्स ऑफ वन टू थ्री और फोर निकालना है इसका डुप्लेक्स, तो फर्स्ट और लास्ट का प्रोडक्ट आपका फोर हो गया और ये आपका सिक्स। आप दोनों को ऐड करके टू कर से मल्टीप्लाई कर दो या आपको दोनों से अलग अलग करके आप कर सकते हो। तो मैं इसको दोनों को ये फोर हो गया और ये सिक्स, फोर और सिक्स आपका टेन और टेन का डबल आपका ट्वेंटी, तो ये इसका ट्वेंटी, तो ये हमारा डुप्लेक्स है। अब आता है इसमें कि मैं स्क्वायर कैसे निकालूंगा। तो देखो स्क्वायर निकालने के लिए आपको मैंने लिखा है कि मुझे थ्री और नाइन इसका स्क्वायर निकालना है। तो देखो टू डिजिट की तो आपके पास बहुत ट्रिक है इसमें, हम उस तरह से भी निकाल सकते हैं, पर मैं आपको जो duplex Method है इसको बता रहा हूँ आपको। तो इसमें देखो हमारा क्या है कि यहाँ से आप पहले यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये आपका डुप्लेक्स ऑफ थ्री, अब ये लाइन बड़ी डाल दोगे यहाँ पर, अब आपने वन डिजिट यूज़ किया, अब टू डिजिट यूज़ करो तो डुप्लेक्स ऑफ थ्री नाइन। अब उसके बाद ऑर्डर में कम करते जाओ तो अब आपका डुप्लेक्स ऑफ नाइन, मतलब पहले मैं एक डिजिट लूँगा, उसके बाद मैं टू डिजिट लूँगा, फिर अब मैं मैक्सिमम तक पहुँच गया, पूरा नंबर हो गया, अब मैं कम करता जाऊँगा तो फिर वन डिजिट, अब आपका तो अब देखो डुप्लेक्स ऑफ थ्री मेरा क्या होता है, वो आपका नाइन होता है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करो और टू से मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री नाइन दा ट्वेंटी सेवन फिफ्टी फोर होता है और इसका आपका नाइन का एट्टी वन। अब देखो इसमें आपने ऐड वन डिजिट आपका वन हो जाएगा, फिफ्टी फोर और एट सिक्सटी टू, सिक्सटी टू का आपका टू आएगा, सिक्स कैरी ओवर हो जाएगा, अब सिक्स और नाइन फिफ्टीन, तो इसका जो रूट आई स्क्वायर आएगा that will be one five two one. तो इस तरह से हम जो है इसको स्क्वायर निकालेंगे। नेक्स्ट एग्जाम्पल सेवेंटी टू का स्क्वायर निकालना है तो that will be duplex of seven. अब दो नंबर लेंगे डुप्लेक्स ऑफ सेवेंटी टू, अब आपका एक नंबर रह जाएगा डुप्लेक्स ऑफ टू। अब डुप्लेक्स ऑफ सेवन आपका फोर्टी नाइन, इसके अकॉर्डिंग स्क्वायर हो जाता है। डुप्लेक्स ऑफ, मैं अब इसका निकालता हूँ, दोनों को मल्टीप्लाई करो, टू से मल्टीप्लाई कर दो, फोर्टीन और टू ट्वेंटी एट और इसका आपका फोर। अब ऐड करेंगे फोर, कोई कैरी ओवर नहीं है, अब आपका एट आ जाएगा, ये टू कैरी ओवर यहाँ आ जाएगा, that will be fifty one. तो आपका जो इसका स्क्वायर होगा फाइव वन एट फोर। अब देखो दूसरा इसका जो सिंपल और भी मेथड है, अब मैं उसको भी आपको बता देता हूँ। तो उसका क्या है, देखो आपने इसका स्क्वायर फोर, कोई कैरी ओवर नहीं है, मतलब टू इंटू टू फोर किया। अब इन तीनों नंबर को मल्टीप्लाई कर दो, seven into two fourteen, fourteen into two twenty eight, यहाँ से कोई कैरी ओवर नहीं था तो एट लिख दिया, टू कैरी ओवर हो गया, seven into seven forty nine और टू फिफ्टी वन। तो ये आपका देखो हम इस तरह से भी इसको निकाल सकते हैं। Next example one two three whole square. अब देखो मैंने जो आपका एग्जाम्पल है वो थ्री डिजिट का लिया हुआ है, तो थ्री डिजिट के लिए देखो हम डुप्लेक्स कैसे लिखते हैं। पहले मैंने बताया था आपका वन डिजिट लोगे तो ये आपका डुप्लेक्स ऑफ वन पहला हो गया। अब टू लोगे तो डुप्लेक्स ऑफ वन टू, टू ले लिए। अब उसके बाद आप थ्री लोगे तो डुप्लेक्स ऑफ वन टू थ्री। अब आप कम करते जाओगे तो अब देखो यहाँ से मैंने वन टू पहले लिया, अब मैं इधर रिवर्स में जाऊँगा तो डुप्लेक्स ऑफ टू थ्री, अब उसके बाद आपका डुप्लेक्स ऑफ थ्री, ये आपने यहाँ पर लिख लिया। अब इनकी वैल्यू निकाल दोगे तो डुप्लेक्स ऑफ वन मेरा आपका वन होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया टू इंटू इसका आपका फोर होता है, इसका आप स्क्वायर करोगे इन दोनों को मल्टीप्लाई करो तो थ्री इंटू वन थ्री और उसका डबल सिक्स और सिक्स और फोर टेन हो गया आपका, इसका स्क्वायर करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई सिक्स और ये ट्वेल्व हो जाएगा और ये नाइन। अब देखो ऐड करेंगे तो नाइन आपका आएगा, वन डिजिट, फिर आपका कोई कैरी ओवर नहीं है तो टू आएगा, ये वन इसके साथ इलेवन हो गया, इलेवन का वन आएगा, वन इसके साथ कैरी ओवर हो गया, वन और फोर फाइव आ गया और वन, तो मीन्स इसका जो स्क्वायर होगा one five one two nine. Next example square of two three four. तो अब देखो पहला वन डिजिट तो डुप्लेक्स ऑफ टू, अब आपके two digit duplex of two three, अब आपके three digit duplex of two three four, अब उसके बाद रिवर्स मतलब कम करते जाएंगे, थ्री हो गया, अब टू आ लेंगे तो लास्ट के टू पहले, डुप्लेक्स ऑफ थ्री फोर, अब उसके बाद one duplex of four. Duplex of two का क्या मतलब हो जाएगा आपका फोर। अब डुप्लेक्स ऑफ टू थ्री का दोनों को मल्टीप्लाई और टू से multiply, two, two into three six और इंटू टू ट्वेल्व। अब इसका स्क्वायर नाइन और ये eight to the sixteen, sixteen और नाइन आपका ट्वेंटी फाइव। अब आपने ट्वेल्व और two into two twenty four और इसका डुप्लेक्स आपका सिक्सटीन। अब आपका वंस डिजिट हमारा सिक्स हो गया, वन कैरी ओवर, ट्वेंटी फाइव का आपका फाइव हो गया, टू कैरी ओवर, ट्वेंटी सेवन का आपका सेवन हो गया, टू कैरी ओवर, फोर्टीन का आपका फोर हो गया, वन कैरी ओवर और ये फाइव, तो मीन्स आपका five four seven five six ये आपका जो है इस नंबर का स्क्वायर होगा। नेक्स्ट एग्जांपल, अब देखो ये जो मैंने आपको नंबर लिया है ये आपका फोर डिजिट का नंबर लिया हुआ है। अब मुझे इसका स्क्वायर करना है, तो सेम आप पहले इसका duplex of one digit means आपने वन लिखा, अब two digit duplex of one three, two digit हो गए आपके। अब three digit duplex of one three and two, अब आपके four digit duplex of one three two one. पहले आपने वन डिजिट लिया, फिर आपके ये टू डिजिट लिए, फिर आपने थ्री डिजिट लिए, फिर आपने फोर डिजिट। अब ऑर्डर रिवर्स करेंगे तो अब देखो पहले फोर के बाद थ्री डिजिट, पहले थ्री टू वन, तो डी थ्री टू वन, अब आप टू करोगे तो टू वन और उसके बाद आपका वन करोगे तो डी वन। ये मैंने इसका ब्रेक करके लिख दिया duplex Method से। अब देखो इसका मैं निकालता हूँ, ये वन होगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया थ्री और ये आपका सिक्स हो जाएगा, इसका स्क्वायर नाइन और ये आपका टू, फोर और नाइन आपका नाइन और फोर थर्टीन हो जाएगा आपका ये। इसका हम करेंगे तो देखो इन दोनों का प्रोडक्ट वन हो गया और plus six seven, seven into two fourteen हो जाएगा आपका ये, क्योंकि पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे आप और फिर आप इन दोनों को, तो ये आपका सिक्स और ये आपका प्लस किया आपका दोनों को सेवन, उसका डबल कर दो फोर्टीन आ गया। इसमें आप इसका स्क्वायर फोर और ये सिक्स टेन आ गया आपका। इसमें आप डबल करोगे टू इंटू टू फोर हो गया आपका और ये आपका वन। अब आपका वंस प्लेस आपका वन, कोई कैरी ओवर नहीं है, ये फोर, कोई कैरी ओवर नहीं है आपका जीरो, वन कैरी ओवर फिफ्टीन हो गया, फाइव वन कैरी ओवर फोर्टीन हो गया, वन कैरी ओवर सेवन, कोई कैरी ओवर नहीं है और ये आपका seven. It means square of one three two one that will be one seven four five zero four one. तो ये आपको जो विद इन सेकेंड्स आप इस तरह से आंसर निकाल सकते हो इसका। तो अब इसमें आपको square of any digit number, आपका जो फाइव डिजिट का है वो भी आपका इस चीज़ हो जाएगा, और फोर डिजिट मतलब जो competitive exams हैं उसमें आपका फोर डिजिट तक का स्क्वायर मोस्टली आता है, तो मैंने आपका डिस्कस किया है। यदि आपका कोई भी क्वेरी है आप कमेंट बॉक्स में आप कमेंट लिख सकते हो, मैं आपकी क्वेरी को ज़रूर सॉल्व करूँगा। Thank you, thank you for watching.